Hello friends, welcome to my channel. ये देखिए, मैं आज आपके लिए एक नया डिज़ाइन लेकर आई हूँ। इस डिज़ाइन को आप cardigan में, जैकेट में, girls top में, sweater में, बेबी फ्रॉक में, बेबी ब्लैंकेट में, हर प्रोजेक्ट में बना सकते हैं। इसे किसी भी प्रोजेक्ट में बनाए, हर प्रोजेक्ट में बहुत सुंदर बनकर आएगा। इसे बनाने के लिए जो हमें फंदे चाहिए वो नाइन मल्टीपल के फंदे चाहिए। नौ फंदे प्लस करने के बाद दो फंदे एक्स्ट्रा चाहिए एस द स्टिच के लिए। और ये छः सिलाई का डिज़ाइन है। ये छः सिलाई में बहुत सुंदर डिज़ाइन बनकर आता है इस तरह से। ये हमारे डिज़ाइन की सीधी साइड है। सीधी साइड इस तरह से नज़र आएगी और रॉन्ग साइड इस तरह से नज़र आएगी। ये हमारे डिज़ाइन की उल्टी साइड है। ये देखिए, इस पर छोटी छोटी सी बटरफ्लाई बनकर आई है। इस डिज़ाइन को आप cardigan, jacket, sweater किसी में भी बना सकते हैं। हर हर प्रोजेक्ट में बहुत सुंदर बनकर आएगा। अब इसे हम बनाना स्टार्ट करते हैं। इसे बनाने के लिए इसमें मैंने 20 फंदे लिए हैं। नाइन मल्टीपल करने के बाद दो फंदे एक्स्ट्रा लिए हैं। ये सीधी साइड है। अब हम इसे बनाना स्टार्ट करेंगे। फर्स्ट रो सीधी साइड, पहला फंदा हम स्लिप करेंगे, ऊन आगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, एक, दो, ऊन पीछे, पांच फंदे सीधे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, पांच फंदे सीधे, फिर से ऊन आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक, दो। ये देखिए, एज द स्टिच का फंदा छोड़ने के बाद उसके बाद ये नौ फंदों का डिजाइन बन गया है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ। दो फंदे उल्टे बुने हैं, फिर पांच फंदे सीधे, फिर दो फंदे उल्टे। ये हमारा एक डिजाइन हो गया है पाँच नौ फंदों का। अब फिर से हम ऊन आगे ही रखेंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, एक, दो। इस तरह से हमने फिर से ये नौ फंदे रिपीट करने हैं और ये बीच में हमारे चार फंदे हो जाते हैं इस तरह से, दो फंदे ये और दो फंदे ये। ऊन पीछे करेंगे, पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। आखिर में तीन फंदे बचे हैं, ऊन आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक, दो। एज द स्टिच का फंदा सीधा बुनेंगे, ऊन पीछे, आखिर का फंदा सीधा बुनेंगे। ये हमारी फर्स्ट रो पूरी होगी सीधी साइड। रॉन्ग साइड है दूसरी सिलाई।
पहला फंदा हम स्लिप करेंगे, ऊन पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे बुनेंगे। ये सीधे फंदों पर सीधा और उल्टे फंदों पर उल्टी बुनकर हम सिलाई पूरी करेंगे। दो फंदे सीधे, ऊन आगे करेंगे, पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, ऊन पीछे, फिर दो फंदे सीधे, एक, दो। ये देखिए ये नौ फंदों का डिजाइन हो गया, एक डिजाइन हो गया हमारा। दो फंदे सीधे, पांच फंदे उल्टे, फिर दो फंदे सीधे। अब फिर से ये नौ फंदे हमने रिपीट करते रहने हैं इसी तरह से। दो फंदे सीधे, एक, दो, इस तरह से बीच में चार फंदे आते हैं। ऊन आगे, पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, ऊन पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो, आखिर का फंदा उल्टा बुन कर लेंगे। ये दूसरी सिलाई पूरी हो गई। तीसरी सिलाई है सीधी साइड। पहला फंदा स्लिप करेंगे, ऊन आगे करेंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, ऊन पीछे, एक फंदा ये उल्टा और एक एक फंदा सीधा, दोनों को एक का दो बनाएंगे, दोनों फंदे एक साथ बुनेंगे आगे की साइड से इस तरह से। दो फंदे आगे की साइड से एक साथ बुनकर दो फंदों का एक करेंगे। अब एक फंदा सीधा, अब ये बीच का फंदा है, इसके दोनों साइड हम जाली बनाएंगे। जाली बनाने के लिए ऊन आगे करेंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे, फिर से जाली बनाएंगे और एक फंदा सीधा बुनेंगे। एक ये सीधा फंदा, एक उल्टा फंदा, दोनों फंदों को स्लिप करेंगे, पलट कर सीधा करेंगे और दो फंदों का एक करेंगे बैक लूप से। दोनों फंदे बुनने हमने एक साथ बैक लूप से। अब ऊन आगे करेंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे। ये देखिए ये नौ फंदे हो गए। पहला फंदा छोड़ने के बाद एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, ये नौ फंदों का एक डिजाइन पूरा हो गया है। एक फंदा उल्टा बुना, फिर दो फंदों का एक किया, फिर एक फंदा सीधा, फिर जाली बनाई, फिर एक फंदा सीधा, फिर जाली बनाई, फिर एक फंदा सीधा, फिर दो फंदों का एक किया बैक लूप से और फिर एक फंदा उल्टा। इस तरह से ये नौ फंदे हो गए। अब नौ फंदे फिर से रिपीट करने हैं हमें, इसी तरह से पूरे डिजाइन में रिपीट करने हैं। एक फंदा उल्टा, इस तरह से बीच में दो फंदे आगे उल्टे, ऊन पीछे करेंगे, दो फंदों का एक करेंगे आगे की साइड से, एक उल्टा फंदा, एक सीधा फंदा।
एक फंदा सीधा बुनेंगे। ये बीच का फंदा है, इसके दोनों साइड जाली बनेगी। ऊन आगे करेंगे जाली बनाने के लिए, एक फंदा सीधा। फिर से जाली बनाएँगे, ऊन आगे करेंगे जाली बनाने के लिए, एक फंदा सीधा बुनेंगे और दो फंदे स्लिप करेंगे, एक सीधा फंदा, एक उल्टा फंदा, दोनों का एक साथ बुनेंगे बैक लूप से। देखिए, बैक लूप से दो फंदों का एक करेंगे, ऊन आगे करेंगे, एक फंदा उल्टा, आखिर का फंदा सीधा बुन कर लेंगे। ये तीसरी सिलाई भी पूरी हो गई। उल्टी साइड है, चौथी सिलाई है, फोर्थ रो रॉन्ग साइड। एक फंदा स्लिप करेंगे, ऊन पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा, ऊन आगे करेंगे, सात फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात। ऊन पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे। इस तरह से ये नौ फंदों का एक डिजाइन हो गया। पहला फंदा हमने स्लिप किया, फिर एक फंदा सीधा बुना, सात फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा। ये नौ फंदों का एक डिजाइन हो गया। अब ये फिर से नौ फंदे पूरी रो में रिपीट करनी है हमें। ऐसे ही एक फंदा सीधा बुनेंगे, इस तरह से बीच में दो फंदे आते हैं, ऊन आगे करेंगे, सात फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात। ऊन पीछे, एक फंदा सीधा, ऊन आगे करेंगे, आखिर का फंदा उल्टा बुन कर लेंगे। ये चौथी सिलाई हमारी पूरी हो गई। पांचवी सिलाई है सीधी साइड। पहला फंदा स्लिप करेंगे और दो फंदों का एक करेंगे आगे की साइड से। अब यहाँ पर उल्टा फंदा नहीं बचा, दो फंदों का एक करेंगे आगे की साइड से इस तरह से। दो फंदे सीधे बुनेंगे, एक, दो। ये जाली का फंदा बुन, बुन लेना है। उसके बाद ये बीच का फंदा है, इसके दोनों साइड जाली बननी है। ऊन आगे करेंगे जाली बनाने के लिए, एक फंदा सीधा, फिर से जाली बनाने के लिए ऊन आगे करेंगे और दो फंदे सीधे बुनेंगे, एक, दो। अब ये एक सीधा फंदा है, एक उल्टा फंदा, दोनों को स्लिप करके सीधा करेंगे और दो फंदों का एक करेंगे बैक लूप से। ये देखिए ये नौ फंदे हो गए। पहला फंदा हमने स्लिप किया, उसके बाद दो फंदों का एक किया आगे की साइड से, दो फंदे सीधे, फिर जाली बनाई, फिर एक फंदा सीधा, फिर जाली बनाई, फिर दो फंदे सीधे, फिर दो फंदों का एक किया बैक लूप से। ये नौ फंदे हो गए। नौ फंदों का एक डिजाइन बन गया है। अब पूरी रो में हमने ये रो नौ फंदे रिपीट करने हैं। दो फंदों का एक करेंगे आगे की साइड से इस तरह से।
दो फंदे सीधे बुनेंगे, एक, दो। इस फंदे के दोनों साइड जाली बनेगी, ऊन आगे करेंगे जाली बनाने के लिए, एक फंदा सीधा, फिर जाली बनाएँगे, दो फंदे सीधे, एक, दो। दो फंदे स्लिप करेंगे, एक सीधा, एक उल्टा। दोनों फंदों को बैक लूप से बुनेंगे, दो फंदों का एक करेंगे बैक लूप से। आखिर का फंदा सीधा बुन कर लेंगे। ये पांचवी सिलाई पूरी हो गई। छठी सिलाई है रॉन्ग साइड, उल्टी साइड की छठी सिलाई, ये छठी सिलाई पूरी उल्टी बनेगी। पहला फंदा स्लिप करेंगे, बाकी के सभी फंदे उल्टे उल्टे बुनकर सिलाई को पूरी करेंगे। छठी सिलाई पूरी हो गई। देखिए छठी से छह सिलाई पूरी हो गई डिजाइन की। इस तरह से डिजाइन बनकर आया है। अब फिर से ये छह सिलाई रिपीट करनी है, फिर से हमने फर्स्ट रो से स्टार्ट करना है। फर्स्ट रो से फिर से स्टार्ट करके दिखाएँगे। पहला फंदा स्लिप करेंगे, ऊन आगे, दो फंदे उल्टे, एक, दो, ऊन पीछे, पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, ऊन आगे, दो फंदे उल्टे, एक, दो। ये नौ फंदों का एक डिजाइन हो गया है। पहला फंदा स्लिप किया, दो फंदे उल्टे, पांच फंदे सीधे, फिर दो फंदे उल्टे, ये नौ फंदे हैं। अब नौ फंदे फिर से इसी तरह से रिपीट करने हैं। दो फंदे उल्टे, एक, दो, इस तरह से बीच में चार फंदे आते हैं। उन पीछे करेंगे, पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, ऊन आ गए, दो फंदे उल्टे बुनने, आखिर का फंदा सीधा बुन कर लेना। इस तरह से हमने एक से छः तक सिलाई रिपीट करते रहना है। छः सिलाई बार बार रिपीट करने पर इस तरह से ये डिजाइन बनकर आएगा, बटरफ्लाई की तरह नजर आएगा, छोटा सा, बहुत ही सुंदर।
अगर आपको मेरा डिज़ाइन पसंद आया हो, मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन पर क्लिक ज़रूर करें। इससे आपको मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेगी। Thanks for watching my video. फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। Bye bye.